Hello children, how are you? I hope all are fine. Today I will explain you lesson number 12 and our lesson name is rocks, soil and minerals. आज हम पढ़ने वाले हैं किसके बारे में? Rocks के बारे में, soil के बारे में और minerals के बारे में। Yes, you already know that our earth is made up of rocks and minerals. हम सब जानते हैं बच्चों हमारी पृथ्वी किस चीज़ से बनी है? हम सबकी पृथ्वी बनी है made up of rocks and minerals. Okay, the inner most part of the earth is called core. जो हमारे अर्थ के जो सबसे निचली पार्ट्स है, इनर पार्ट्स है, उसे हम बोलते हैं core. It is the made up of molten rocks and is therefore liquid. ये किस चीज़ से बना है? मोल्टन Rocks से बना है। यस, और वो अंदर लावा जो बोलते हैं, जो हमारे पृथ्वी के अंदर जो मोल्टन Rocks है, जो लावा है लिक्विड्स में रहते हैं, जो बाद में वो पत्थर में Rocks में कन्वर्ट होते हैं। Okay, the outer most layer of the earth is hard. जो हमारे अर्थ की आउटर मोस्ट मतलब जो ऊपरी सतह है वो क्या है? Layer of earth is hard and it is called the crust. वो सबसे हार्ड होती है और उसे हम क्या बोलते हैं? Crust. It is the made up of solid rock. क्यों वो हार्ड क्यों होता है? क्योंकि वह सॉलिड रॉक से बना होता है। यस बच्चों, यहाँ पे साइंस फैक्ट में आपका दिया है diamond is the hardest हाँ hardest rock on the earth. जो डायमंड है वो क्या है? पृथ्वी का सबसे हार्ड रॉक है। यस, उसके बाद पढ़ेंगे बच्चों Rocks के बारे में। Yes, rocks are hard and huge stone. जो Rocks हैं, पत्थर हैं, वो क्या होते हैं? बहुत हार्ड होते हैं और बहुत ह्यूज, बहुत बड़े, आ, बहुत बड़ी होती है, hard and huge. These are found everywhere on the earth. वह पृथ्वी पर सब जगह पाई जाती है। Under the ground, under seas, the ocean, rocks are the different kind. जैसे हमारे पृथ्वी पर वो सब जगह पाई जाती है, जैसे कहीं पे पृथ्वी के अंदर पाई जाती है, समुद्र के अंदर पाई जाती है, जो महासागरें हैं उसके अंदर भी Rocks हैं, है ना। आप Rocks देखोगे तो सब जगह, कहीं छोटी मात्रा, कहीं छोटी में संख्या में या छोटी मात्रा में होती है, कहीं बहुत बड़ी ह्यूज, बहुत बड़ी मात्रा में होती है। Yes, rocks are different kind. जो Rocks है उसके अलग अलग प्रकार है। They are useful to us many ways. वो हम सब के लिए बहुत तरह से यूजफुल भी है। Rocks such as marble, granite, sandstone are use to make building. जैसे Rocks को क्या करते हैं हम, उनकी Rocks से बहुत अच्छी तरह से हम अपने घरों को भी बनाते हैं। बहुत सारे Rocks को डायमंड्स या जो स्टोन्स है या हीरा पन्ना के नाम से जानते होंगे, उसे हम अपने ज्वेलरी बनाने में भी यूज करते हैं। तो Rocks कहने का मीन्स कि हमारे लिए बहुत तरह से उपयोगी है, वो हमारे घरों को बनाने में हमें हेल्प करती है, क्योंकि Rocks को ही हम बाद में कन्वर्ट कर कर के वो मतलब जो छोटे छोटे पत्थर के रूप में यूज करके हम अपने घरों को बनाने में करते हैं। फिर उसी Rocks को, कुछ Rocks बहुत ही कीमती होते हैं, just like a diamond, ruby and the emeralds. Yes, ये सबको क्या हम ज्वेलरी में यूज करते हैं, ये सब बहुत ही कीमती होते हैं, बेशकीमती होते हैं ये। यस, उसके बाद पढ़ना है बच्चों minerals. Yes, rocks and minerals are form together. जो Rocks और minerals है वो दोनों एक जगह पाए जाते हैं। Minerals are taken out from the under the ground. Minerals को हम कैसे बाहर निकालते हैं? अंडरग्राउंड से खोद करके, टेकन आउट मतलब अंडरग्राउंड से हम खोद कर बाहर निकालते हैं। Deep tunnels called mines are dug to get minerals. मतलब जो खनिज को प्राप्त करने के लिए हम क्या करते हैं, खान, माइंस मतलब खान होता है बच्चों को, जो खान से हम उसे खोद करके या गहरी सुरंग कर करके उससे हम minerals को बाहर निकालते हैं। Iron, coals, golds are obtain from the mines. जो हमें खान से क्या क्या मिलता है, लोहा, कोयला, सोना, ये सब कहाँ से मिलते हैं हमें बच्चों? माइंस से मिलते हैं। A mines where iron is found is called an iron mine. जहाँ से आपको लो, लो, लोहे मिलते हैं उसे हम क्या बोलते हैं? आयरन की खान या लोहे की खान बोलते हैं। The mineral that is mined और taken out is called the iron ore. और ये मिनरल जहाँ से हमें निकालते हैं या उसे हम बाहर करते हैं, take it out, is called the iron ore. Yes, जो वहाँ से वो निकलता है उसे आयरन ओर मतलब बोलते हैं बच्चों, कच्चा लोहा, जो हम खुदाई कर करके या तो खान से खुदाई करके निकालते हैं। यस, आप समझ रहे हैं यहाँ तक। उसके बाद हम पढ़ेंगे soil. Soil is the upper most layer of the earth. जो हमारी पृथ्वी की सबसे ऊपरी सतह है वो क्या है? Soil. The earth in the earth in the beginning the earth was covered with thick layer of the rocks. मतलब शुरुआती दिनों में, शुरू के दिनों में।
शुरू के दिनों में the earth was covered with thick layer of rocks. जो हमारी पृथ्वी थी वो किस चीज़ से बहुत Rocks की बहुत ही थिक लेयर थी, मोटी लेयर थी। Okay, for the thousand of year these rocks were heated by the sun and cooled by the rain. मतलब बहुत समय पहले बच्चों जब भी हमारी पृथ्वी नहीं बनी थी तो हमारी पृथ्वी किससे कवर थी? रॉक Rocks के बहुत मोटे मोटे लेयर से। ओके, तो हज़ारों साल पहले जब Rocks पे जब सन से Rocks हीट होती थी और आ, आ, मतलब जब वर्षा होती थी तो आ, वो ठंडी होती थी, तो ये दोनों के due to the force of water and heat the rocks broken into small piece. कहने का मीन्स पीसेज, कहने का मीन्स बच्चों कि जब हम किसी चीज़ को बहुत गर्म हो करते हैं और जब ये जब बहुत गर्म होती है और फिर जब अचानक से बहुत ठंड होती है, जैसे कि अगर कोई भी वस्तु जल रही है, आप अगर देखोगे कि अगर आ, आप अगर लकड़ी की आग लगाते हो और फिर अचानक से आग जलने जलती है तो आप जैसे ही उसमें पानी डालते हो तो बुझ करके ठंडा होके क्या होता है, छोटे छोटे पीसों में टूट जाते हैं, हैं उसको आप आसानी से तोड़ सकते हो या आप फिर हवा भी लगेगी तो वो टूट जाएगी। तो ठीक उसी तरह जैसे बहुत जो आपके Rocks हैं जब वो बहुत अधिक गर्म हो जाते थे और बाद में जब वर्षा होती थी तो वह ठंडे होते थे, तो इस तरह से वह फोर्स मतलब फोर्स की वजह से वह छोटे छोटे टुकड़ों में, छोटे छोटे पीसेज में टूट जाते हैं। These small pieces of rocks are rub against each other until they finally become tiny particle of soil. Means बच्चों कहने का मीन्स जब वो छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जा टूट जाते हैं तो जब वह टूटते हैं तो जब हवाएँ चलती है या फिर से बारिश होती है तो वो एक दूसरे से रप्ट होते हैं, एक दूसरे से रगड़ खाते हैं और then against finally वो क्या होते हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स में टूट जाते हैं या अलग होते हैं। फिर वो क्या छोटे छोटे पार्टिकल्स मिल कर कर के मिट्टी का निर्माण करते हैं। यस, जैसा कि आप ये पिक्चर जैसा कि आप ये पिक्चर देख रहे हो बच्चों, यहाँ पे जो आपको ये पिक्चर दिया हुआ है, this are finally becomes tiny particle of soil. ये क्या छोटे छोटे Rocks क्या है, पत्थर टूटते टूटते इतने छोटे छोटे हो गए हैं कि वह soil के रूप में कन्वर्ट हो गए हैं। यस, उसके बाद है बच्चों, when plants and animal die, और जब प्लांट्स जो सूखे पेड़ पौधे रहते हैं या फिर जो जंगली जानवर हैं वो मर जाते हैं तो उनकी जो बॉडी होती है वो क्या होती है, सड़ गल जाती है, सड़ जाती है, या फिर पत्ते होते हैं वो वो मिल जाते हैं, मिट वो उसी जो आपके यहाँ पे दिया है कि जो टीनी पार्टिकल्स ऑफ soil हैं उसमें वो मिक्स हो जाते हैं।
तो the rotten plants and animals are called humus. और वो जो सड़े हुए प्लांट्स और जानवर के जो अवशेष बचे होते हैं जो मिट्टी में मिलते हैं तो उसे हम क्या बोलते हैं, उस मिट्टी को बोलते हैं हम humus. Yes, this is called the humus. Okay, यहाँ पे साइंस फैक्ट में आपको दिया है बच्चों, rocks exist in almost all type of soil. जो Rocks है आपको क्या है, ऑलमोस्ट टाइप ऑफ soil का ऑलमोस्ट टाइप है। ओके, उसके बाद है soil पार्टिकल। जो soil पार्टिकल कौन कौन से soil पार्टिकल हैं आपके, उसके बारे में। Soil, soil collected from different place have different colour. Means जैसे आप अलग, आप अलग अलग प्लेस पे जाते हो तो आपको अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपको soil देखने को मिलती है। Yes, they are different because they are made up of different kind of soil particles. वो हमें अलग अलग डिफरेंस क्यों दिखती हैं, क्योंकि वो अलग अलग soil पार्टिकल से बने होते हैं, अलग अलग टाइप के आ, मिट्टी से बने होते हैं, मिट्टी बने होते हैं। Okay, the size of soil particles are as given as the picture. यहाँ पे आपको पिक्चर में दिया है बच्चों, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के आपके सॉइल्स हैं, डिफरेंट कलर्स के हैं सॉइल्स। तो आप ये देखो, यहाँ पे ग्रेवल, ग्रेवल मीन्स ये कंकड़ नुमा है, ये क्या है, लार्ज है। ओके, ये ग्रेवल है, ये इसे हम बोलते हैं कंकड़ नुमा। ओके, ये है आपकी सैंड। सैंड है आपके येलो टाइप की दिख रही है, बट ये क्या बहुत महीन कण में होती है। यहाँ पे ग्रेवल आपको कंकड़ बड़े-बड़े कणों में मिल रहे हैं। सैंड है जो बहुत ही महीन कण होती है, बहुत ही सूक्ष्म कण होती हैं। यहाँ पे है स्लिट, स्लिट है स्मॉलर, ये थोड़े स्मॉल होते हैं। फिर स्मॉलर है आपका स्लिट। स्लिट मतलब गाद, जो पानी जब भी बह के आती है तो पानी के में जो आपको देखेंगे कभी-कभी कि मिट्टी उसके साथ जो बहती है और फिर पानी बह जाती है, नीचे जो गाद होती है वो बैठ जाती है, तो उस, उसे हम बोलते हैं स्टिल्ट, वो स्मॉलर है। उसके बाद है clay, clay is the smallest. Clay क्या है, क्ले को हम बोलते हैं चिकनी मिट्टी, वो सबसे चिकनी होती है, तो क्या होती है, सबसे स्मॉलेस्ट होती है। ओके, उसके बाद है बच्चों पढ़ेंगे हम what does soil contain. Okay, मिट्टी में क्या होता है, what does soil contain. Soil is a made up of gravel, sand, clay and humus. Soil में क्या होता है बच्चों, gravel, sand, clay and humus. Gravel means कंकड़, क्ले चिकनी मिट्टी, सैंड रेतीली बालू एंड ह्यूमस जो उसमें मिट्टी की ऊपरी परत में होती है। तो इस तरह से soil में मेनली चार चीज़ें होती है, gravel, sand, clay and humus. Yes, Take some garden soil in the glass jar, fill the jar with water. मतलब बच्चों आप चाहो तो घर पे ये एक्सपेरिमेंट कर सकते हो। आप एक अपने आपके घरों में गार्डन होंगे या आपके घरों में जो गमले होंगे तो आप उस, उस गमले से एक जार में जो आपके शीशे की जार है तो आप उसमें थोड़ी गार्डन से मिट्टी ले लो, ओके। फिर उस जार को पानी से भर देना है आपको, फिर उसे आपको कवर कर देना है लीड से एंड सेक वेल। फिर आपको उसे अच्छे से सेक करना है, हिलाना है, okay. Now let it stay with fifteen minute. और जब उसे आप बड़े हिलाते हो, सेक करते हो, तो आपको उसको फिफ्टीन मिनट्स बस स्थिर शांत से रख देना है। फिर what do you observe, और उसके बाद आप देखो कि आप क्या ऑब्जर्व करते हो, ओके। जैसे हम मिट्टी लिए ग्लास के जार में, फिर उसमें हम पानी भर दिए, फिर उसमें लीड लगा करके उसे थोड़ा सेक किए, मतलब हिला करके उसको फिर बाद में पंद्रह मिनट के लिए हम उसे रख देंगे, ओके। फिर अब देखो हम क्या क्या दे हम क्या ऑब्जर्व करते हैं, ओके। एट the bottom, जो सबसे नीचे होगा आपको क्या मिलेगा, it there will be the layer of gravel. जो ग्रेवल में जो सबसे कंकड़ थोड़े पत्थर वत्थर होंगे वो आपको कहाँ मिलेंगे, नीचे मिलेंगे। सबसे नीचे के लेयर में आपको रहेगा gravel, yes. Above them will the layer of sand, और उसके थोड़े ऊपर आप देखोगे कि आपको जो सैंड बालू की जो रेत है वो रेत की लेयर मिलेगी आपको, ओके। फिर उसके थोड़े ऊपर आपको क्या मिलेगा, क्ले की लेयर मिलेगी, यस। या layer of sand there be layer of clay. फिर उसके बाद आपको क्ले की लेयर मिलेगी। पहले आपको मिलेगी ग्रेवल, उसके बाद सैंड, उसके बाद clay. And the water above the layer of the clay is not so clear. और फिर उसके बाद जो पानी का आपको रहेगा वो आपको उसमें क्लियर दिखेगा नहीं कि उसमें क्या है, वो आपको गंदा टाइप, गंदे जैसा दिखेगा। तो it contain dead leaves, उसमें क्या है, जो डेड लीव्स हैं, ट्विंग्स हैं, डेड इंसेक्ट हैं, हमारे कीड़े मकोड़े जो मर जाते हैं, तो वो उस चीज़ को हम क्या बोलेंगे बच्चों, उस चीज़ को हम ह्यूमस बोलेंगे। तो जो आपके ऊपर के लेयर में रहेंगे वो ह्यूमस कहलाएँगे, यस। तो इस तरह से देखा बच्चों, आप चाहो तो घर में इस चीज़ को आप एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हो और अच्छे से समझ सकते हो, ओके। उसके बाद हम पढ़ेंगे बच्चों लेयर ऑफ soil. लेयर मतलब soil के कितने लेयर्स हैं, okay. Soil exist in exist in three layer. Soil कितने प्रकार के हैं, थ्री सॉरी कितने लेयर हैं soil के, थ्री लेयर्स हैं। First of all top soil, second sub soil and the third bed rock, yes.
Top soil, it is the upper most layer containing loose soil. जो ये soil है इज़ द ऊपरी अपर मोस्ट है, सबसे ऊपरी लेयर द क्या है, कंटेनिंग लूज soil, उसे हम क्या बोलेंगे, loose soil. Plant grow in it, जो, जो पौधे होते हैं वो कहाँ होते हैं, वो टॉप soil में होते हैं। ओके, उसके बाद है sub soil, it lies below the top layer. ये टॉप लेयर के जस्ट बिलो मतलब कि नीचे होता है। जो टॉप लेयर है आपका वहाँ उसके नीचे, यहाँ पे देख रहे हो पिक्चर में आप, आप पिक्चर में देख रहे हो ये टॉप लेयर है, तो जस्ट उसके नीचे क्या है, ये सब soil है। Okay, it is the closely packed layer of soil. ये सबसे एक तरह से पैक्ड रहती है, एक दूसरे से पकड़ में बनाए रहती, क्लोज रहती है, तो ये पैक्ड soil है, लेयर ऑफ soil है। Okay, it contains some rock particle. इसमें क्या पाया जाता है, इसमें रॉक जो पत्थर के कुछ, जैसे आप यहाँ पत्थर के छोटे-छोटे Rocks पार्टिकल आपको मिलेंगे। It is harder than top soil, ये टॉप soil से हार्ड रहते हैं। यस, उसके बाद है बेड रॉक। सबसे नीचे, निचली क्या है, नीचे वाली आपकी सबसे नीचे का लेयर है बच्चों आपको bed rock. Yes, it's lie below the sub soil. ये सब soil जो है आपकी, जो सेकंड है आपकी सब soil, उससे उसकी नीचे की लेयर है bed rock. Yes, it contain rock particle and mineral. इसमें जो रॉक पार्टिकल और मिनरल पाए जाते हैं। सेकंड वाले में क्या था, ओनली रॉक पार्टिकल थे, बट जो थर्ड है बेड रॉक, उसमें आपको रॉक पार्टिकल के साथ साथ minerals भी मिलते हैं। Okay, it is the hardest layer of the soil. ये क्या है, सबसे हार्डेस्ट लेयर, मतलब सबसे हार्ड है, मिट्टी की सबसे हार्ड लेयर्स है, परत है। Yes, it is also known as solid rock, और इसे हम क्या बोलते हैं, सॉलिड रॉक। हम क्या चीज़ के नाम से जानते हैं इसे, बेड रॉक को हम सॉलिड रॉक के नाम से जानते हैं। ओके, उसके बाद है बच्चों काइंड्स ऑफ soil. हम soil के बारे में पढ़ेंगे, कितने प्रकार के soil होते हैं। यस, इससे पहले हमने क्या पढ़ा, रॉक पढ़ा। Rock is the, rock are hard and huge stone. Mineral, mineral, mineral पढ़ा, rock and mineral are form together. उसके बाद soil, उसके बाद soil particle and what does soil contain. उसके बाद हम पढ़ेंगे लेयर्स ऑफ soil पढ़ा। अब पढ़ेंगे बच्चों kinds of soil. Okay, Different kinds of soil are found at different place मतलब हम जो, हमें अलग अलग प्लेस पे अलग अलग काइंड अलग अलग प्रकार की मिट्टी देखने को मिलती है। The different kinds of soil are sandy soil, clay soil and loamy soil. जो डिफरेंट काइंड्स के सॉइल्स हैं वो कौन कौन से हैं? सैंडी soil है, क्ले soil है एंड लोमी soil, ये तीन प्रकार के सॉइल्स हैं। ओके, सैंडी soil के बारे में पढ़ेंगे। Sandy soil is a mainly made up of sand. वो किस चीज़ से बना होता है? सैंड से बना होता है। It is yellow, grey और लाइट ब्राउन इन कलर। ये, ये कौन से कलर में होते हैं? येलो, ग्रे और लाइट ब्राउन कलर में। ये कहाँ पाए जाते हैं? मोस्टली डिजर्ट और सी हॉर्सेज, मतलब समुद्र के किनारों पे ये मोस्टली पाए जाते हैं। It has lot of space between them. इन दो इन इनके बीच ना बहुत स्पेस होती है जिससे जो पानी है वो आसानी से निकल जाती है। Water passes through these space very easily, इससे आसानी से पानी निकल जाती है। Therefore sandy soil cannot hold much water. मतलब कि आप देखोगे कि जो बालुई मिट्टी होगी उसमें बहुत अधिक मात्रा में आपको पानी नहीं मिलेगी। Very few plants can grow in sandy soil. जो बहुत कम मात्रा में ही आपको सैंडी soil में प्लांट्स ग्रो करती है, इसमें ग्रो नहीं करती है। तो सैंडी soil क्या है बच्चों? सैंडी soil मोस्टली सैंड से बना होता है। यह कैसा होता है? यह yellow, grey and light brown होता है। यह डिजर्ट और कहाँ समुद्र के किनारों में पाए मिलते हैं। इन इनमें बहुत सारे स्पेस होती है जिसके वजह से इन जो वाटर है बहुत इजीली पास करती है और इस पे जो प्लांट्स है वो बहुत स्लो, बहुत कम ग्रो करते हैं। वो जो सैंड सैंडी soil है उसमें soil जो प्लांट्स है वो ग्रो नहीं कर पाते हैं। यस, उसके बाद है clay soil. Okay, clay soil mainly made up of clay. जो क्ले soil है वो मेनली किस चीज़ से बना होता है? क्ले से बना होता है, चिकनी मिट्टी। क्ले मीन्स चिकनी मिट्टी। Okay, it contain very small particle and it very smooth to touch. मतलब बच्चों यह इसमें ना बहुत छोटे छोटे कणों से मिलके बने होते हैं। जब हम उसे छूते हैं तो वह बहुत ही स्मूथ लगता है, बहुत सॉफ्ट वो स्टिकी रहता है, स्मूथ रहता है, चिकना रहता है। It is the very sticky, चिकना और चिपचिपा होता है। It is found on pond and river bed. मतलब ये हमें मोस्टली कहाँ मिलते हैं? ये तालाब और नदी के मुहाने पे हमें ये मोस्टली क्ले soil मिलते हैं। Water cannot go through the soil easily. जो पानी है तो मिट्टी से आसानी से नहीं जाती। Therefore it holds a lot of water. ये क्या करता है, बहुत अधिक मात्रा में पानी को होल्ड करता है। It has no spaces between the particle to hold air. और इनमें इतनी स्पेसेस रहती है जिससे वह एयर को होल्ड नहीं कर पाते। तो therefore plant can not grow properly in. और जब soil में अगर प्लांट्स को एयर ही नहीं मिलेगी तो प्लांट्स तो नहीं हो सकते, प्लांट्स जीवित रहेंगे नहीं। उन्हें खाना बनाने के लिए भी तो एयर, सनलाइट्स की ज़रूरत होती है। तो अगर उन्हें एयर नहीं मिलेगी तो रह नहीं पाएँगे। क्यों? क्योंकि उनमें बहुत कम स्पेसेस रहते हैं। तो therefore plants can not grow properly, वो उसमें प्रॉपरली नहीं उग पाते। ओके, तो क्ले soil का मोस्टली क्या यूज करते हैं? क्ले soil को मोस्टली जो पॉट्स बनाने वाले बर्तन जो बनाते हैं या जो खिलौने बनाते हैं वो लोग उनका यूज करते हैं। यस, तो आप समझिए बच्चों, clay soil is a mostly किस चीज़ का बना होता है? क्ले का बना होता है। वह बहुत ही स्मूथ और बहुत ही स्टिकी होता है। वह हमें कहाँ मिलता है? पॉन्ड्स और रिवर बेड्स, मतलब कि जो तालाब और नदी के मुहाने पे हमें मिलती है, है ना। उसमें पेड़ पौधे का ग्रोथ नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि वह एयर को भी होल्ड नहीं कर सकता है, है ना। क्ले soil से हमें बहुत अच्छे अच्छे पॉट्स या खिलौने बना सकते हैं। यस, तो इस इस तरह से आपने पढ़ा। अभी पढ़ अभी हम लास्ट है हमारा loamy soil. Yes, loamy soil is a mixture of sand and clay. जो हमारा लोमी soil है वो किस चीज़ का मिक्सचर है? सैंड और क्ले का। जो हम ऊपर सैंडी soil और उसके बाद क्ले soil पढ़ा, तो वो दोनों का मिक्सचर है loamy soil. Yes, it can hold enough water and air. Yes, it can hold, ये क्या कर सकता है? पर्याप्त मात्रा में पानी और हवा को होल्ड कर सकता है, बना के रख सकता है अपने पास। It also has humus in it, और इनमें क्या होता है बच्चों? ह्यूमस भी होता है। It is the type of soil of the best for growth of plants. जो प्लांट को ग्रोथ करने के लिए ये मिट्टी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है या बहुत ही अच्छी होती है। It is the best, सबसे अच्छी मिट्टी कौन सी होती है? Loamy soil. क्यों? क्योंकि यह it is a mixture of sand and clay, और वह अब वह पानी और हवा को पर्याप्त मात्रा में बनाए रहती है। उसमें ह्यूमस भी होता है जिससे वह प्लांट्स को ग्रोथ करने के लिए बहुत ही अच्छी होती है। ओके, उसके बाद है बच्चों यूज ऑफ soil, आप पढ़ेंगे soil का use. Soil is useful to us in many ways. Soil क्या है, हम सबको अनेक तरह से यूजफुल है। Plants take in water from the soil for their growth. जो प्लांट्स है क्या करते हैं, मिट्टी से ही पानी को लेते हैं अपनी ग्रोथ के लिए। All living beings depend directly और इनडायरेक्टली ऑन प्लांट। तो मीन्स कि हम जो ह्यूमंस हैं वो मोस्टली डिपेंड है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किस पे डिपेंड है, प्लांट्स पे। और प्लांट किस पे डिपेंड है, soil पे। अगर आपके पास soil नहीं है तो soil से अगर नहीं होगी तो क्या प्लांट का भी ग्रोथ नहीं होगा, और ग्रोथ प्लांट्स नहीं होंगे तो फिर हम लिविंग बींग्स का भी अस्तित्व नहीं हो सकता। तो इसके लिए हम सबके लिए डायरेक्टली जो प्लांट्स इंपॉर्टेंट है और प्लांट्स के लिए soil इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से soil हम सबके लिए बहुत ही यूजफुल है। Okay, we get many useful minerals from soil. हम सबको बहुत ही यूजफुल minerals भी है जो हमें soil से मिलती है। Soil is the home of many animal. जो soil है, मिट्टी है, वो क्या है, बहुत सारे जानवरों का, बहुत सारे एनिमल्स का घर भी है। Okay, teeny teeny insects like ant, worm, like earthworms, millipedes, centipedes like in soil. जो मिट्टी है उसमें बहुत सारे कीड़े मकोड़े भी रहते हैं, छोटे छोटे इंसेक्ट्स रहते हैं जैसे चींटी, वॉर्म्स, अर्थवॉर्म्स, है ना, मिलीपेड्स, अनेक पैरों का कीड़ा, फिर छोटे छोटे कीड़े होते हैं, वो सब क्या होता है, मिट्टी में रहते हैं। Yes, rabbit and rats live in burrow in the soil. जो मिट्टी में घर बना करके और कौन रहते हैं, रैबिट एंड रैट्स, ये भी मिट्टी में घर बना करके रहते हैं। ओके, यहाँ पे दिया बच्चों, remember it takes many year to form a spoonful of soil. Okay, एक चम्मच जो मिट्टी है, एक चम्मच मिट्टी बनाने में हमेशा याद रखना, ये अपने मन में बिठा के आप रखोगे कि बच्चों एक चम्मच मिट्टी बनने में कई कई साल लगते हैं। Therefore it is the duty to protect the soil that nature has given us. तो बच्चों हम सबकी ये ड्यूटी बनती है कि जो प्राकृतिक ने हमें इतना, जो प्रकृति ने हमें दिया है, ये जैसे soil है, तो ये हमारी ड्यूटी बनती है कि हम उसे प्रोटेक्ट करके रख सके, बचा के रख सके, ताकि अगर soil होगी तभी हम ह्यूमन बींग्स के लिए हमारे अर्थ पे लाइफ रह पाएगी। Yes, तो देखा ए बच्चों, एक चम्मच मिट्टी बनने में कई कई साल लगते हैं। तो ये तो हम सबकी ड्यूटी बनती है कि हम उसे अच्छे से प्रोटेक्ट करके रखें, है ना? आप सब रखोगे? ओके। तो इस तरह से आपका ये lesson number twelve chapter rocks soil and minerals अभी ये ख़त्म हुआ। आई होप आप अच्छे से समझ गए होंगे। ओके, आप हो, आप इसकी एक दो बार रीडिंग अच्छे से आप करो, उसके बाद आप और अच्छे से समझ जाओगे। Okay, bye, thank you.